सबसे ज़्यादा जो हाइपरपिग्मेंटेशन या पिगमेंट का शरीर में बड़ा होना, उसका एक कारण झाइयाँ के नाम से हम उन उसको जानते हैं। उसका साइंटिफिक नाम या बायोलॉजिकल नाम उसे हम मेलास्मा बोलते हैं या क्लोआज्मा भी बोलते हैं। हमारे शरीर में विशेषतः केवल उन्हीं एरियाज़ में पाई जाती है जहाँ पे सूरज की किरणों का डायरेक्ट संपर्क होता है। झाइयों के अंदर विशेषतः कलर का बढ़ना पाया जाता है, जिसके अंदर कुछ खास एरिया में कलर बढ़ा हुआ पाया जाता है, जैसे भूरे रंग, अत्यधिक भूरा रंग, हल्का काला रंग व अत्यधिक काला रंग, या इनके बीच में भी किसी प्रकार का अगर कोई धब्बा है या पूरा एरिया है जो कि केवल सन एक्सपोज्ड एरिया जहाँ पे सूरज की किरणें सीधे पड़ रही हों, उसको हम झाइयों के रूप में जानते हैं। चेहरे पे झाइयाँ होने के कई कारण हैं, जिसमें एक विशेषतः कारण जो है अल्ट्रावायलेट रेडिएशन। अल्ट्रावायलेट रेडिएशन क्या होता है? ये अल्ट्रावायलेट विकिरणें हमारे सूरज से आने वाली किरणों के अंदर पाई जाती है। इसके अंदर ultraviolet A, ultraviolet B and ultraviolet C किरणें होती हैं, जो कि हमारी स्किन के अंदर पाए जाने वाले मेलेनिन पिगमेंट, जो कि हमारे शरीर में कालापन को बढ़ाता है, हल्के भूरेपन व गहरे भूरेपन को के लिए जिम्मेदार होता है। अल्ट्रावायलेट अगर उन एरियाज़ में जो कि सूरज के सीधे संपर्क में आ रही हैं तो उनकी मात्रा मेलेनिन की बढ़ने लगती है और उस एरिया में कालापन आने लगता है। इसके अलावा गर्भ निरोधक गोलियां, जो महिलाएं गर्भ निरोधक गोलियों के लंबे समय से सेवन कर रही होती हैं, उनके अंदर भी मेलेनिन पिगमेंट बढ़ने लगता है और विशेषतः वह भी उन्हीं एरिया में बढ़ता है जो कि सूरज की किरणों के सीधे संपर्क में होती हैं। इसके अलावा एक कॉमन प्रॉब्लम थायराइड भी है, जिसकी वजह से हमारे सन एक्सपोज्ड एरिया में मेलेनिन पिगमेंट की मात्रा बढ़ने लगती है, उनको भी झाइयों के नाम से जानते हैं। और कुछ ओवेरियन या अंडेदानी की बीमारियां जिन होती हैं उनके अंदर भी ये झाइयाँ दिखाई देती हैं। एवं कई प्रकार के शरीर में हार्मोन्स होते हैं महिला एवं पुरुषों में, जिनके अत्यधिक बढ़ने या घटने पे भी चेहरे पे झाइयाँ पाई जाती हैं।
एवं हाइपरपिग्मेंटेशन जो शरीर में होता है उसके अंदर मेलास्मा ही एक एक या सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली बीमारी है जो कि जेनेटिकली आपको एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में भी दिखाई देती है। तो इसके कई कारण हैं, वो है अल्ट्रावायलेट रेडिएशन एवं कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स भी हैं जो जिनके अत्यधिक इस्तेमाल से, जो कि ब्लीचिंग में या फेशियल के अंदर इस्तेमाल जो केमिकल्स होते हैं वो चेहरे की ऊपरी परत को बहुत पतला कर देते हैं और जैसे ही हमारी स्किन सनलाइट के संपर्क में आती है वो नाजुक चमड़ी तुरंत काली पड़ने लग जाती है मेलेनिन पिगमेंट की वजह से और झाइयों का बनना चालू हो जाता है। तो मैं आपसे हमेशा यही बताऊंगा, मेलास्मा इंडिया में अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस की वजह से ज़्यादा होता है, इसलिए धूप एकमात्र सबसे बड़ा कारण है जो कि झाइयों का कारण होता है। झाइयाँ वक्त के साथ में बिल्कुल बढ़ सकती हैं। अगर झाइयों का जो भी कारण है, जैसा मैंने पहले बताया झाइयों के कई कारण हैं, उनमें से कोई भी कारण अगर आपने उसको उचित समय पे उससे बचाव नहीं किया या अगर किसी प्रकार की कुछ दवाइयाँ हैं आपने उनको बंद नहीं किया एवं सही समय पे उसका उपचार चालू नहीं किया तो वह बढ़ने लगता है। जैसे कि आपने कई लोग ने अनुभव किया होगा कि झाइयों की शुरुआत हल्के रंग से ही होती है। आपका विशेषतः अगर चेहरा के रूप में बात की जाए तो आपके एक विशेष जगह पे थोड़ा हल्का रंग का ही स्किन वहाँ पे आपको गहरे रंग में दिखने लगती है। धीरे धीरे अगर आपने उसका उचित बचाव नहीं किया, उसका उचित इलाज नहीं किया, वो जिस वजह से हो रहा है उस कारण को आपने ठीक नहीं किया, तो झाई अपने धीरे धीरे फिर और ज़्यादा गहरे रंग में बढ़ती चली जाती है एवं चेहरे के एवं हाथ के कई हिस्सों को या कुछ बड़े रूप में भी वो फैल जाती है। इसीलिए झाई हमेशा अगर इलाज ना किया जाए, उसका ध्यान ना रखा जाए तो वो बिल्कुल फैलती है। झाइयाँ पुरुषों एवं महिलाओं दोनों में पाई जाने वाली बीमारी है, लेकिन ये अधिकतर महिलाओं में मिलती है, ये बात बिल्कुल सत्य है, क्योंकि जैसे मैंने आपको अभी पीछे बताया इसके कई कारणों में से जिसमें गर्भ निरोधक गोलियां हैं, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट हैं एवं हार्मोनल चेंजेस हैं। ये प्राय महिलाओं में ही देखने को मिलते हैं। जैसे हार्मोनल चेंज महिलाओं में कैसे वे कब कब होते हैं, विशेषतः तेरह चौदह साल की उम्र में जब माहवारी स्टार्ट होती है तब उस समय पे हार्मोन्स चेंज होते हैं, एवं जब एक महिला गर्भवती होती है तब उसके शरीर में कई प्रकार के बदलाव होते हैं। उस समय काफ़ी मात्रा में हार्मोन्स में बदलाव होता है, इसलिए कई महिलाओं को उन्होंने एक्सपीरियंस किया होगा कि उनको प्रेगनेंसी के दौरान या प्रेगनेंसी के कुछ महीनों या साल के अंदर अंदर उनको झाइयों का दिखना चालू हो जाता है। एवं थायराइड भी एक ऐसी समस्या है जो कि प्राय महिलाओं में होती है, इसीलिए थायराइड हो गया आपका, गर्भ निरोधक गोलियां हो गई हैं आपकी, हार्मोन्स में समय समय पे बदलाव हो गया है, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स भी आप सभी जानते हैं अधिकतर महिलाएं ही इसका अधिकतर इस्तेमाल करती हैं, और जैसा कि मैंने बताया कि कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स हमारे चेहरे को काफ़ी नुकसान पहुंचाते हैं। इसी वजह से ये सारे कारण मिलके एक तरफ इशारा करते हैं कि महिलाओं में ही झाइयाँ ज़्यादा होती हैं। अगर आप किसी प्रकार की दवाइयाँ जैसे कि गर्भ निरोधक गोली आप इस्तेमाल करती हैं तो आपको उसको इस्तेमाल करना बंद करना चाहिए, एवं आपके जो भी हार्मोन्स हैं, आपके थायराइड हैं या आपके ओवरी से संबंधित अगर कोई बीमारी है या अन्य महिलाओं या पुरुषों में जो भी हार्मोन्स जिम्मेदार हैं मेलास्मा के लिए, उसके डर्मेटोलॉजिस्ट से उचित समय पे जांच करवा लेनी चाहिए, जिसके हिसाब से अगर हार्मोन की किसी प्रकार की समस्या है तो उस हार्मोन को ठीक कर लेना चाहिए। अगर आप अधिक मात्रा में सूरज के संपर्क में रहते हैं, सनलाइट से संपर्क में रहते हैं, तो जब भी बाहर निकलें तो अपने चेहरे को अच्छी प्रकार से ढक के निकलें, कपड़े से ढक के निकलें, एवं जितना प्रयास हो सके सूरज की किरणों के जहाँ पे प्रभाव है उस एरिया से दूर रह के ही अपना काम करें। एवं इसके अलावा कई प्रकार की क्रीम्स, कई प्रकार के फेस वॉश एवं सन स्किन लोशन आज मार्केट में अवेलेबल हैं। ये आपके डर्मेटोलॉजिस्ट पे डिपेंड करता है कि वो आपको कौन सी दवा पहले चालू करता है। अगर आपको जल्दी रिज़ल्ट चाहिए, आपको आपके पास समय की कमी है, आपके रिज़ल्ट आपको क्रीम से नहीं मिल पा रहे हैं, आप अधिक बचाव भी कर ले रहे हैं, सभी प्रकार के उपाय कर ले रहे हैं, लेकिन अगर आपको रिज़ल्ट नहीं मिल रहा है तो आप हो सके तो लेज़र का इस्तेमाल आखिरी ऑप्शन है, वो आप कर सकते हैं।
जब भी आपको मेलास्मा या चेहरे पे विशेष प्रकार से अगर हल्का भी आपको अगर कलर में या धब्बे के रूप के अंदर भी अगर आपको हाइपरपिग्मेंटेशन या भूरा या काले रंग का अगर किसी प्रकार का बदलाव महसूस होता है, आप जल्द से जल्द डॉक्टर के पास पहुंचें ताकि आपकी बीमारी जितने छोटे स्तर पर आप एक डॉक्टर के पास लेके जाएंगे वह उतने ही कम समय पर ठीक होती है। एवं अगर अगर आपकी बीमारी व्यापक रूप में है, काफ़ी समय से है, तो उसको ठीक होने में भी समय लगता है। इसलिए आप अगर कन्वेंशनल वे में जाएं, मतलब आप अगर लेज़र का इस्तेमाल ना करना चाहें तो क्रीम से अमूमन टाइम जो लगता है वो डेढ़ महीने से दो महीने, मतलब छः हफ्ते से आठ हफ्ते के अंदर एक अच्छा फेस वॉश, एक सनस्क्रीन लोशन एवं लगाने वाली क्रीम से अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। और अगर लेज़र के थ्रू हम जाते हैं तो महीने भर के अंदर अंदर ही पुराने से पुराना भी अगर मेलास्मा होता है तो उसको हम ठीक कर सकते हैं। वैसे तो घरेलू नुस्खों का इलाज घर के अंदर कई बार बेसन के रूप में लगा के एवं कई और प्रकार के पदार्थ हैं जिनसे मेलास्मा को ठीक करने का प्रयास किया जाता है, लेकिन सबसे बेहतर यही है कि आप घरेलू नुस्खे उपाय ना करके आप एक अच्छे डर्मेटोलॉजिस्ट से निकट जो भी हो उनसे मिलें, उनसे सलाह लेके आप दवाइयों का इस्तेमाल करें। खाने में आपके एस्कॉर्बिक एसिड मतलब विटामिन सी, तो आप फलों में एवं विशेषकर खट्टे फल जैसे हमारा संतरा है उसमें बहुत अधिक मात्रा में मिलता है। लाइकोपिन रिच प्रोडक्ट एवं एस्कॉर्बिक एसिड रिच प्रोडक्ट आप देखें, उनकी लिस्ट बनाएं और उनकी मात्रा आप खाने में आप ज़्यादा रखें तो उनसे नेचुरली आपको अच्छा फेस पे मेलास्मा में कवर मिलता है। एवं विटामिन ई की मार्केट में स्पेशली गोलियां भी आती हैं एवं खान पीन में भी आप विटामिन ई, विटामिन सी एवं ग्लूटाथियोन इन प्रोडक्ट की जिनमें ज़्यादा मात्रा हो आप इस्तेमाल करें, जिनमें फल प्राय सभी प्रकार के इनमें वो पदार्थ पाए जाते हैं। इसलिए मेरी आपको सलाह है आप फलों का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करें।